हेलो आज मैं आपको दाल चावल की मठ्री बनाना सिखाऊंगी जो खाने में बहुत जादा टेस्टी वे करारी होती है जिसे आप घर पर आसानी से बना सकते हो चलिए दाल चावल की मठ्री बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले मठ्री बनाने के लिए हम एक कटोरी चावल काटा ले लेंगे अब हम इसके अंदर थोड़ी अजवायन क्रस्ट करकर डाल लेंगे हम मसालों में एक चम्मच हल्दी चाट मसाला लाल मिर्च पाउडर चिली फिलैक्स और सुआद अनुसर नमक डाल लेंगे अब हम इसके अंदर पीसी हुई मूंकी डाल वे चने की डाल डाल लेंगे जो हमने पहले से ही पीस कर रख ली थी हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें पानी का कोई भी इस्तमाल नहीं करना मिक्स करने के बाद हमरा डो कुछ इस तरीके का हो जाएगा के अंदर थोड़ी अलसी का इस्तमाल करेंगे आप चाहे तो काले तील या सपेद तील भी ले सकते हो हमने इसमें थोड़ा हरा धनिया भी डाल लिया है हम इस डो का कुछ इस तरीके से लोहिया बना लेंगे अब आप देख सकते हो हमने कितनी सारी लोहिया बना ली है हमने एक पोलोथीन ले लिया डो को इसके अंदर रख लेंगे आप चाहें तो इसमें दो लोहिया भी रख सकते हो अब हम बोलतिन को कुछ इस तरीके के से अलग कर लेंगे अब हम पनी से अलग करके इसी कढ़ाई के अंदर डाल लेंगे जो तेल मैं पहले से ही गरम कर रखा है आप चाहे तो दो मठ्रिया भी अप साथ बना सकते हो आप देख सकते हो हमारी मत्री कितनी ज़्यादा करंची बनी है मैंने पलेट के अंदर निकाल लेंगे अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें सब्सक्राइब करके वेल आइकन ओन करें